इस टॉपिक के अंतर्गत हम जो दूसरा केस है उसको देखेंगे कि जब हम थियोडोलाइट उपकरण की सहायता से किसी टावर या चिमनी की ऊंचाई को जब हम ज्ञात कर रहे थे तो उसके अंतर्गत जब वो जो टावर या चिमनी है उसके जो आ, उसका जो आधार है उसके आधार तक हम नहीं पहुंच सकते हैं, तब हम उसकी ऊंचाई को कैसे ज्ञात करेंगे, इसको हम यहाँ पर समझने वाले हैं। आधार तक नहीं पहुंच सकते हैं, इसका मतलब ये है कि उसका जो चिमनी है या जो टावर है हमारा, उसके नीचे पानी भरा हुआ है। तो जब पानी भरा हुआ है या उसके आसपास कोई दलदलीय क्षेत्र है तो वहाँ पर हम नहीं जा सकते, तब उस केस में हम कैसे आ, उसका ऊंचाई ज्ञात करेंगे, इसको हम इस टॉपिक के अंतर्गत समझेंगे। तो इसको समझने के लिए सबसे पहले हम एक यहाँ पे चित्र बनाते हैं और उस चित्र की सहायता से समझेंगे कि कैसे हम ज्ञात करेंगे ऊंचाई। तो सबसे पहले हम एक चिमनी बना लेते हैं यहाँ पर, एग्जाम्पल के लिए मान लेते हैं ये हमारी चिमनी हो गई और ये हमारा भूमि तल हो गया, इसको हम दर्शा देंगे, ये हमारा भूमि तल। और इसके आसपास हम नहीं पहुंच सकते तो ये हमारा जो है पानी भरा हुआ है या दलदलीय क्षेत्र है, पानी या दलदलीय क्षेत्र। ये हमारा जो हो गया ये आधार हो गया। और जो इसका ऊपरी बिंदु है इसको हम P से पिछले वाले की तरह ही निरूपित कर देंगे और इसकी जो ऊंचाई, टोटल ऊंचाई जो हो जाएगी वो कैपिटल एच से पिछले वाले की तरह ही टोटल ऊंचाई को हम कैपिटल एच से दर्शाएंगे यहाँ पर। अब इसके बाद हम आ, जो इसकी ऊंचाई है उसको ज्ञात करने के लिए क्या करेंगे कि जो ये हमारा आ, चिमनी है इससे थोड़ी दूरी पर हम दो स्टेशन बिंदु स्थापित करेंगे। तो इससे सबसे पहले दूरी पर जो एक स्टेशन स्थापित किया हमने ए, और इससे थोड़ी दूरी पर हम एक और स्थापित करेंगे बी। अब जो यहाँ पे ए, जो ए स्टेशन बिंदु है इसके ऊपर जो हम उपकरण को स्थापित करेंगे तो ये उपकरण जो है कुछ इस तरीके से स्थापित होगा यहाँ पर, और जो बिंदु बी है वो ए की तुलना में छोटा रहेगा थोड़ा सा, कुछ इस तरीके। हमने इन दो बिंदुओं को स्थापित, दो बिंदुओं पर, स्टेशन बिंदुओं पर उपकरण को स्थापित कर लिया। अब यहाँ पर जो, यहाँ से जो हम क्षैतिज समतल जो दूरबीन है, यहाँ से हमने क्षैतिज समतल ऐसे बनाया और इस क्षैतिज समतल से जो नीचे की ऊंचाई है, इस क्षैतिज समतल से नीचे की ऊंचाई को हम एच और ए करके लिख लेंगे। यहाँ पर, यहाँ पर ही लिख लेते हैं इसको, स्मॉल एच और ए, और इससे जो ऊपर की ऊंचाई है उसको हम स्मॉल एच से निरूपित करेंगे। तो ये जो हो गया हमारा स्मॉल एच अब उसके बाद जो ये जो बी बिंदु पर हमने स्थापित किया हुआ है उपकरण को, यहाँ से भी हम एक क्षैतिज समतल निकालेंगे ऐसे। तो यहाँ से बिंदु बी पर जो उपकरण स्थापित हमने किया है, उस बिंदु बी पर स्थापित उपकरण से यहाँ भूमि से इसके क्षैतिज समतल के बीच की जो दूरी रहेगी वो हमारी हो गई एच बी बिंदु पर है तो बी। और देखिए यहाँ पर जो एच ए है वो एच बी से बड़ा है, तो इन दोनों का जब अंतर हम निकालेंगे तो ये अंतर हो जाएगा, क्योंकि एच ए इतना है और एच बी जो है इतना, तो ये जो है H A minus H B हो जाएगा। तो इसको हम एच डी से निरूपित करेंगे। यहाँ से ये जो हाइट हो गया ये एच डी से हमने निरूपित कर दिया। अब इसके बाद हमारा जो ये चिम, चिमनी है यहाँ से लेकर के और जो ए बिंदु है इसके बीच की जो ये दूरी है, इस दूरी को हम पिछले वाले की तरह ही कैपिटल डी से दर्शाएंगे। और जो बिंदु स्टेशन बिंदु ए है और जो स्टेशन बिंदु बी है इसके बीच की जो दूरी है, ये वाली दूरी, इसको हम कैपिटल सी से दर्शाएंगे। तो इस तरीके से हमने पूरा यहाँ पे जो नाम जो है उसको हमने दर्शा लिया है। और यहाँ पर जो टोटल हाइट चिमनी की होगी वो कितनी होगी, एच बराबर वो होगी स्मॉल एच प्लस ए दूरी एच ए। तो ये हमारी क्या हो गई, कुल दूरी, कुल ऊंचाई, सॉरी चिमनी की कुल ऊंचाई वो ये होगी। अब इसके बाद हम जो स्टेप यहाँ पर अप्लाई करेंगे उसको देखते हैं कि स्टेप नंबर वन में हम क्या करते हैं। स्टेप नंबर वन में सबसे पहले जो हमारा स्टेशन बिंदु ए है यहाँ पर हम उपकरण को स्थापित करेंगे, उसके बाद समतलन और केंद्रण का कार्य करेंगे। तो समतलन और केंद्रण का कार्य करने के पश्चात इसको हम थोड़ा सा नोट करते चलते हैं कि स्टेप नंबर वन में समतलन और केंद्रण करेंगे। समतलन और केंद्रण का कार्य करने के पश्चात हम वर्नियर सी और वर्नियर डी को ऊर्ध्वाधर चक्री के जीरो जीरो पर सबसे पहले लगभग में और उसके बाद शुद्धता से हम सेट करते हैं। जब लगभग और शुद्धता से अब लगभग में और उसके बाद जब हम शुद्धता से सेट कर लेंगे तो वर्नियर सी और वर्नियर डी का जो पाठ्यांक है उसको हम चेक करेंगे। तो पाठ्यांक क्या करेंगे हम, पाठ्यांक चेक। इसमें हम देखेंगे कि जो वर्नियर सी है उसका मान जीरो डिग्री बता रहेगा और जो वर्नियर डी है उस पर 180 डिग्री का मान बताता रहेगा। तो हम समझ जाएंगे कि ओके है। अब हम अपने अगले स्टेप की तरफ जाएंगे जो कि स्टेप नंबर टू है। स्टेप नंबर टू में हम फिर अब क्या करेंगे कि ऊर्ध्वाधर चक्री को ढीला कर देंगे और ऊर्ध्वाधर चक्री को ढीला करके दूरबीन को ऊर्ध्वाधर समतल में घुमाएंगे और ऊर्ध्वाधर समतल में घुमाते हुए बिंदु P को साधेंगे। इसका मतलब यह है कि हमारा जो दूरबीन है कुछ इस स्थिति में रहेगा और ऊर्ध्वाधर चक्री को जब हम ढीला करेंगे तो दूरबीन जो है वो घूमते हुए ऐसे बिंदु P को साध लेगा। बिल्कुल एक ऊर्ध्वाधर कोण को यहाँ पर वो साधेगा कुछ इस तरीके से। तो यहाँ से जो क्षैतिज समतल है उस क्षैतिज समतल और जो बिंदु P को जो साधने के बाद जो दूरबीन की जो स्थिति बनेगी उसके बीच का जो कोण होगा वो अल्फा हमको यहाँ पर प्राप्त हो जाएगा। तो अब हम स्टेप टू में क्या किए कि ऊर्ध्वाधर चक्री को ढीला किए, ऊर्ध्वाधर चक्री को ढीला करके दूरबीन को ऊर्ध्वाधर समतल में घुमाते हुए बिंदु P को हमने साधा। जब बिंदु P को पहले लगभग में और फिर शुद्धता से जब साध लेंगे तो वर्नियर C और वर्नियर D जो है उसका हम पाठ्यांक देखेंगे। तो वर्नियर C जो रहेगा वो कितना बताएगा, वो अल्फा कोण का मान बताएगा, और वर्नियर D जो रहेगा वो 180 डिग्री ज़्यादा मान बताएगा। इन दोनों मानों का हम औसत ज्ञात कर लेंगे और औसत ज्ञात करके जो हमको वैल्यू प्राप्त होगा वो कितना होगा, वो मान लीजिए अल्फा हमको मिल गया वैल्यू। अब इसके बाद इस अल्फा को हमने यहाँ पर नोट डाउन कर लिया, ठीक है। अब हम चूँकि जैसे हमने ऊर्ध्वाधर कोण मापन में बताया था कि आ, अगर हमको लग रहा है कि यह मान शुद्ध नहीं है या थोड़ा मोड़ा त्रुटि हो गया हमको, तो फलक बदल करके हम पुनः जो पहला और दूसरा स्टेप है उसको फॉलो करेंगे और फिर से कोण का जो अल्फा का मान है अर्थात क्षैतिज समतल और बिंदु P के बीच का जो कोण है उसको हम पुनः ज्ञात कर लेंगे। तो जो बायां फलक का मान रहेगा और जो दायां फलक का मान रहेगा उन दोनों का औसत ज्ञात कर लेंगे तो वो जो हमारा कोण आएगा वो कोण का मान हमारा शुद्ध रूप में यहाँ पर ये अल्फा प्राप्त हो जाएगा। अब हमको अल्फा का मान ज्ञात हो गया है। अब इसके बाद हम क्या करेंगे कि यहाँ पर जो त्रिकोणमिति का फार्मूला है tan अल्फा बराबर लगाएंगे लंब बटा में आधार। यहाँ पर लंब चूँकि ये कोण हम ले रहे हैं तो यहाँ पर बीच यहाँ पे देखिए कुछ इस तरीके से हमारा बन रहा है त्रिभुज, समकोण त्रिभुज। तो ये हमारा जो हो गया ये लंब हो गया और हमारा जो आधार है वो ये हो गया। तो लंब हमारा स्मॉल एच और आधार हमारा ये दूरी कितना है कैपिटल डी। चूँकि हमको ऊंचाई ज्ञात करनी है इसकी तो हम एच को अलग करेंगे, तो एच को हमको अलग करना होगा। तो इसको हम ऐसे लेंगे d into tan alpha equal to one, इसको समीकरण नंबर वन कर देंगे। अब उसके बाद हमारा जो वहाँ का काम है वो ख़त्म हो गया। अब हम अपने उपकरण को उठा के यहाँ पर ले आएंगे। यहाँ से ला करके उपकरण को बिंदु बी पर स्थापित करेंगे और बिंदु बी पर स्थापित करने के बाद हम पुनः कोण का मापन करेंगे। तो अब जब जो कोण का मापन करेंगे फिर वही स्टेप फॉलो करेंगे। सबसे पहले हम समतलन और केंद्रण का कार्य करेंगे, समतलन और केंद्रण करेंगे। फिर उसके बाद जीरो जीरो पर सेट करके फिर हम वर्नियर का पाठ्यांक चेक करेंगे। वर्नियर का पाठ्यांक चेक करने के बाद जो हमारी ऊर्ध्वाधर चक्री है उसको ढीला करेंगे और दूरबीन को घुमाते हुए बिंदु P को साधेंगे। अब हम हमारा जो उपकरण है वो यहाँ पर स्थापित है या यहाँ पर स्थापित है। अब हम यहाँ पे जो हमारी ऊर्ध्वाधर चक्री है उसको ढीला करेंगे, दूरबीन को मूव कराएंगे। अब यहाँ से हम कोण का मापन करेंगे कुछ इस तरीके से। तो अब यहाँ से जो कोण का हम मापन करेंगे तो ये हमारा कोण जो यहाँ पे अल्फा बना था, अब यहाँ पे कोण हम मानते हैं कि बीटा बनेगा। सेम वही कंडीशन। तो स्टेप नंबर थर्ड में उपकरण हमारा बी पर स्थापित हो गया, समतलन और केंद्रण हुआ और हम वैसे ही चेक किए सी और डी का मान। और उसके बाद फिर हमने क्या किया कि आ, पहले हम बिंदु P को लगभग और फिर शुद्धता से साधेंगे। लगभग और शुद्धता से साधने के बाद हमको जो ये वाला जो हमारा क्षैतिज समतल है, इस क्षैतिज समतल और बिंदु P के बीच का जो कोण है वो हमको प्राप्त हो जाएगा। तो वो कोण हमको कितना मिला, वो कोण हमको मिला है यहाँ पर बीटा। तो वो कोण हमको बीटा ज्ञात हो गया। इसके बाद हम फिर त्रिकोणमितीय सूत्र का प्रयोग करेंगे। यहाँ पर फिर वही प्रयोग करेंगे टेन, यहाँ पे हमने अल्फा यूज किया था, यहाँ पे टेन बीटा का प्रयोग करेंगे और फिर लंब बटा आधार का प्रयोग करेंगे। अब इस केस में जब हमने उपकरण को यहाँ पर स्थापित किया है तो हमारा लंब कितना है इसको हमको ध्यान देना है, क्योंकि हमारा लंब जो है यो यहाँ से ये टोटल दूरी, तो ये दूरी हमारी एच डी थी, तो ये दूरी हमारी एच डी हो गई और ये एच, तो हमारा जो लंब होगा एच प्लस एच डी होगा। और जो आधार है वो आधार हमारा कितना हो जाएगा, ये सी और ये डी, तो सी प्लस डी। तो और हमको चूँकि ये ऊंचाई ज्ञात करनी है तो हम फिर इसको अकेले करेंगे। तो इसको जब हम फ्री करेंगे तो हमारे पास जो मान आएगा C plus D into tan beta equal to H plus H D. इसको हम समीकरण नंबर दो कर हमारे पास ये दो समीकरण आ गए और इन दो समीकरणों की सहायता से अब हम आगे का कार्य देखेंगे। तो इसमें जो समीकरण नंबर वन है, इस समीकरण नंबर वन में जो एच का मान है, इस एच के मान को हम समीकरण नंबर दो में रख देंगे। तो यहाँ पर हम लिखेंगे कि समीकरण वन का मान समीकरण दो में रखने पर क्या करेंगे, यहाँ पे C plus D tan beta D into tan alpha plus H D. अब इसको हम सॉल्व करेंगे। यहाँ पे tan बीटा का इसमें गुणा करेंगे तो C into tan beta D into tan beta D tan alpha H D. अब इस यहाँ पे डी डी वालों को एक तरफ ले जाएंगे तो सी टेन बीटा और इसको इधर ले आएंगे H D, D tan alpha minus ये इधर चला जाएगा डी टेन बीटा, यहाँ से डी को कॉमन ले लेंगे तो ये tan alpha minus tan beta और ये हो जाएगा C tan beta minus H D. यहाँ पे हम डी को अकेले कर देंगे तो ये इसके नीचे आ जाएगा, तो ये हो जाएगा C tan beta minus H D बटा में tan alpha tan beta equal to D. यहाँ पे हमको डी का मान जो है वो मिल गया। अब इस डी के मान को समीकरण नंबर वन में हम रख देंगे, तो इसको यहाँ पे थोड़ा सा कर लेते हैं। डी का मान समीकरण वन में रखने पर, तो यहाँ पे हमारे पास जो समीकरण है सी टेन बीटा, ये पूरा मान जो है, ये पूरा मान हम यहाँ पे रख रहे हैं डी के जगह, तो C tan beta minus H D बटा में tan alpha minus tan beta, और वहाँ पे ये, ये जो रहेगा यहाँ पे आ जाएगा टेन अल्फा, तो ये हमारा एच के बराबर माना गया। मतलब है जो इतनी ऊंचाई है वो हमको ज्ञात हो गई। अब जो हमको ये वाली ऊंचाई है, एच ए वाली जो ऊंचाई है, वो हम फीता से ज्ञात कर लेंगे। तो चिमनी की कुल ऊंचाई जो है वो क्या है, चिमनी की कुल ऊंचाई एच बराबर small H plus H A. यहाँ से लेकर के यहाँ तक की जो ऊंचाई है वो हम क्या करेंगे, फीते की सहायता से ज्ञात कर लेंगे। तो एच ए जो है वो हम फीता की सहायता से ज्ञात कर लेंगे और जो ये एच का मान है ये हम इस सूत्र की सहायता से ज्ञात कर लेंगे। तो ये हमारा सूत्र हो गया। स्टेशन ए पर उपकरण को स्थापित करते समय हमने बताया था कि जो यहाँ पे जो उपकरण की स्थापना हो रही है तो इसकी स्थिति जो है वो बी की तुलना में ऊंची है। तो जब ऊंचाई पर था तो हम उस कंडीशन का हमने आ, आ, जो फार्मूला है वो हमने ज्ञात किया था, जो कि हमको मिला था H equal to C tan beta minus H D बटा में tan alpha minus tan beta और यहाँ पे था टेन अल्फा। और जो दूसरा कंडीशन है, अगर यहाँ पे ये जो स्थितियाँ हैं ये एक दूसरे के अपोजिट हो जाए, मतलब अभी जो है यहाँ पे ऊंचा है और यहाँ पे जो नीचा वाला भाग है, अब अगर ये स्थिति बदल जाती है, ये जो नीचा वाला भाग है वो यहाँ पे आ जाएगा, नीचा यहाँ हो गया और ऊंचा यहाँ हो गया। तो इस कंडीशन में क्या होगा कि जो आ, हमारा जो ये सूत्र है, ये सूत्र थोड़ा सा बदल जाएगा, वो हो जाएगा एच बराबर C tan beta plus H D tan alpha minus tan beta into tan alpha.
तो इस सूत्र की सहायता से हम दूसरा जो कंडीशन है उसको हम ज्ञात कर लेंगे। तो ये कंडीशन है जब, इसको हम यहाँ पर लिख लेंगे कि जब स्टेशन ए पर उपकरण की स्थिति, उपकरण की स्थिति बी से नीचे हो। और ये वाली कंडीशन तो हमने आपको पहला वाला बताया, ये फर्स्ट था, ये सेकेंड केस हो गया। इसमें इन दो सूत्रों की सहायता से हम जब किसी चिमनी या जो टावर है उसके पास अगर हम नहीं जा सकते हैं तो उसकी ऊंचाई को हम कैसे ज्ञात करना है वो हम ज्ञात कर सकते हैं। तो ये दो कंडीशन हो गए।